दोस्तों, पिछले पार्ट में हमने देखा था कि उस लड़की के शरीर से मकड़ियां बाहर निकल आती है और तभी उसके दोस्तों को एक परछाई दिखाई देती है। वो परछाई सारा नाम की एक लड़की की थी, जिसे उसके परिवार वालों ने ये कहकर मार दिया था कि वो काला जादू करती है। अब वो लोग सारा के बारे में और जानकारी के लिए हॉस्पिटल में आ जाते हैं। तभी हम एक औरत को देखते हैं जो दिखने में काफी अजीब थी। अब वो सभी लोग एक कमरे में जाने लगते हैं जहाँ पर उस लड़की की फाइल रखी थी, लेकिन उनका एक दोस्त अंदर जाने से मना कर देता है क्योंकि आज सुबह उसने एक सपना देखा था जिसमें एक मोटी सी औरत उसे मार देती है। अब उसके बाकी के दोस्त उसे छोड़कर अंदर चले जाते हैं और वो लड़का अकेला हो जाता है। तभी हम फिर से उसी औरत को देखते हैं जो धीरे धीरे उस लड़के की तरफ जाने लगती है। अचानक से पूरे हॉस्पिटल की रोशनी लाल हो जाती है। वो लड़का अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागता है, लेकिन इससे कोई फायदा नहीं होता। जिस भी दिशा में वो जाता था उसी तरफ से वो औरत वहाँ आने लगती थी। अब वो औरत उस लड़के को चारों तरफ से घेर लेती है और उस लड़के को अपने शिकंजे में ले लेती है, जिससे वो लड़का उसके शरीर के अंदर समा के गायब हो जाता है। दूसरी तरफ बाकी के बच्चों को पुलिस अरेस्ट कर लेती है क्योंकि वो चोरी से उस हॉस्पिटल के अंदर घुस गए थे, लेकिन वहाँ पर भी एक मॉन्स्टर उनका इंतजार कर रहा था। वो मॉन्स्टर पुलिस वाले को मारकर उनकी तरफ जाने लगता है, लेकिन बड़ी मुश्किल से वो लोग जेल का ताला खोलकर वहाँ से भाग जाते हैं।